नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। आज हम हाजिर हैं आपके पास एक और इंटरेस्टिंग स्टॉक के साथ और आज पूरी तरीके से हम उसका फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और छोटे से छोटे वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि कितना पोटेंशियल है इस स्टॉक में। एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या स्ट्रेटजी रहेगी इन्वेस्टमेंट की, क्या मेरा पसंदीदा स्टॉक है ये, क्या मैं अगर आपकी जगह होता तो Invest करता और कब करता, ये सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए हमारे साथ। और आज सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज हम स्टॉक की बात करने जा रहे हैं जिस स्टॉक का नाम है देवयानी। तो चलिए बिना देर करते हुए जाते हैं देवयानी के बारे में थोड़ा सा फंडामेंटल एनालिसिस करते हुए। दोस्तों, इससे पहले कि हम Devyani international लिमिटेड के बारे में अगर कुछ जानें, इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे इतने सारे वीडियोस जितने भी आए हैं उसमें से ब्राइटकॉम लिमिटेड आप देख लीजिए, ब्राइटकॉम ग्रुप सॉरी देख लीजिए, जेपी एसोसिएट्स में भी अभी अपर सर्किट लगना धीरे धीरे शुरू हुआ है, देखते हैं आगे क्या होता है। vodafone आइडिया का मेरा लेटेस्ट वीडियो अगर आपने देखा होगा तो मैंने आपको बताया था इस स्टॉक में भी अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट हो रहा है और बैलेंस शीट अभी भी कमज़ोर है, लेकिन ऐसी उम्मीद लोगों के अंदर दिखाई दे रही है, लोगों का, इन्वेस्टर्स का, रिटेल इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट वापस से बिल्डअप हो रहा है। तो उस स्टॉक में भी आपको थोड़ा सा मेरा एक बार वो वीडियो देखने की आपको मैं सुझाव दूंगा। दूसरी बात, Devyani international लिमिटेड के अंदर आपको वीडियो के एंड में अगर आप वीडियो देखेंगे तो वीडियो के एंड तक मैं आपको एक और ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ बताने वाला हूं जिसके कारण ये स्टॉक भागेगा और अभी भी भाग रहा है। तो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए, वीडियो एंड तक देखिएगा दोस्तों। तो फटाफट से शुरू करते हैं फंडामेंटल एनालिसिस। अब Devyani इंटरनेशनल दोस्तों यहाँ पर स्मॉल कैप कंपनी है और ये काम करती है रेस्टोरेंट एंड कैफ़ेज़। दोस्तों पूरी देश में इनके अलग-अलग जगह पर रेस्टोरेंट्स हैं और कैफ़ेज़ हैं। और सबसे बड़ी बात कि ये company operates quick service restaurants chains. The company is a franchise of Yum Brands, KFC, Pizza Hut, TWG Tea and Costa Coffee. The company is engaged in providing services under its brand name Vaango. यानी कि ये कंपनी क्या करती है दोस्तों कि ये जितने भी बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं उनकी फ्रेंचाइज चलाती है और इनका एक कॉमन नाम है वैंगो, उसके अंडर ये सारी फ्रेंचाइज ये कंपनी चलाती है। ठीक, तो आप जैसे कि जानते हैं दोस्तों कि रेस्टोरेंट और कैफ़े का बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है दोस्तों, एक एफएमसीजी टाइप ही बिजनेस है जो कभी भी बंद नहीं होने वाला है, बढ़ने ही वाला है। और जैसे जैसे हमारे यंगस्टर्स बड़े, इंडिया की यंग पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, जैसे जैसे हमारे यंगस्टर्स मॉडर्नाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, ज़्यादातर लोग अब धीरे धीरे फास्ट फूड खाना और बाहर की खाना वाली चीज़ें पसंद ज़्यादा करते हैं। तो एक एडवांटेज तो ये हो गया फ्यूचर के लिए Devyani इंटरनेशनल जैसी कंपनीज़ को। दूसरी बात करेंगे हम ये कि इनकी अभी फ़िलहाल फाइनेंशियल कंडीशंस क्या है। उसके लिए दोस्तों हमें जाना पड़ेगा ग्रो एप्लीकेशन में, जहां पर मैं आपको समझाऊंगा कंपनी का किस तरह से फाइनेंशियल पैरामीटर्स अभी बन रहे हैं।
की इस लिंक में मैं आपके सामने वापस से हाजिर हूँ। अब यहाँ पर ग्रो एप्लीकेशन की जो लिंक है, अगर आप भी अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो इसमें ज़रूर खुलवा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बाकी अगर हम बात करें इसके फंडामेंटल्स की, तो एक और पैरामीटर अगर हम बात करें तो यह है मार्केट कैप का। तो मार्केट कैप दोस्तों छोटा मार्केट कैप नहीं है, ना बहुत बड़ा है, इक्कीस हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी है। और अगर पीबी रेशियो की बात करें तो price to book value ratio के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है price to book value ratio, लेकिन अभी भी इंडस्ट्री पी जहाँ पर ये माइनस में चलता है, कंपनी क्या पी अभी हमें अवेलेबल नहीं है, कंपनी भी अभी फ़िलहाल अर्निंग नहीं बताया है कुछ, क्योंकि ये शायद अभी नया नया स्टॉक लिस्ट हुआ है, जिसके कारण ये अभी आपको ओवर द ईयर्स आपको अच्छा खासा रिटर्न देने की संभावना बना रहा है। और दूसरी बात दोस्तों, क्योंकि ये स्टॉक नया नया लिस्ट हुआ है तो इसके अंदर फ्यूचर की अपॉर्चुनिटीज़ भी ज़्यादा दिख रही है मुझे। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, इसका मैं जवाब आपको आगे Invest आगे के वीडियो में दूंगा। अब प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखा जाए तो 62.9% है। रिटेल इन्वेस्टर्स को सिर्फ और सिर्फ 25% की होल्डिंग दी है। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का भी इन्वेस्टमेंट है, म्यूचुअल फंड का भी इन्वेस्टमेंट है और दूसरे बड़े डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस का भी इन्वेस्टमेंट है। यानी कि हर किस्म के इन्वेस्टर्स जो इस देश में अवेलेबल है, सब ने थोड़ा बहुत Invest किया हुआ है इसके अंदर। अब अगर हम म्यूचुअल फंड्स की बात करें, हाँ मैं इसीलिए बता रहा था क्योंकि इसमें जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया, मैं आगे के वीडियो में आपको वो पैरामीटर बताऊंगा, वो ये है दोस्तों। बड़े से बड़े म्यूचुअल फंड्स जैसे कि टाटा और L I C, L I C जैसी बड़ी कंपनी भी इसके अंदर अपना पोर्टफोलियो मिड कैप फंड वाला डायरेक्ट पोर्टफोलियो जो इनका है उसमें इन्वेस्टमेंट करती है। और आदित्य बिरला, निप्पॉन इंडिया, ये कुछ बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट किया है दोस्तों Devyani international में। और एल आई सी जैसी बड़ी कंपनी, टाटा जैसी बड़ी कंपनी जब इन्वेस्टमेंट करती है तो इनके पीछे बहुत सारी रिसर्च इन्वॉल्व होती है। आप और मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स से ज़्यादा इनके पास इंफॉर्मेशन होती है और ज़्यादा मनी भी होता है रिसर्च करने के लिए। तो इन्होंने अगर इन्वेस्टमेंट किया है तो ये एक बहुत ही बढ़िया दोस्तों एक पॉजिटिव पॉइंट होता है किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी स्टॉक के लिए। हमारे लिए भी काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है कि हमें भी एक अथॉरिटी मिल गई, हमें भी एक ऑथेंटिकेशन मिल गया कि हाँ बड़ी कंपनीज Invest कर रही है इसके अंदर, तो हमें भी शायद प्रॉफिट होगा। ये एक चांस और बढ़ गया हमारा। इसके कॉम्पिटिटर्स की अगर बात करें तो Jubilant Food Works, West Life Development, Burger King, Barbeque Nation, Coffee Day Enterprise, ये सारी बड़ी बड़ी कंपनीज भी है जो इनके साथ साथ कंपटीशन में है। लेकिन अभी भी इस स्टॉक के अंदर अगर मैं बात करूं तो काफ़ी हद तक अच्छी न्यूज़ आ रही है। उस न्यूज़ के बारे में मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, लेकिन उससे पहले आपको जाना है चार्ट सेक्शन में। लेकिन चलिए मैं आपको न्यूज़ पहले बता ही देता हूँ, फिर हम चार्ट सेक्शन में जाएंगे। लेकिन अगर आप जानते हैं, चाहते हैं कि अगर आप ऐसे ही वीडियोस हमारे रोज़ पाते रहे तो आपको कुछ खास नहीं करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। हम अगर आपकी हमारी ये मेहनत, हमारी इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला है, थोड़ा सा भी कुछ फ़ायदा हुआ है, तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फ्री में सब्सक्राइब है, कोई पैसा नहीं लगता है सब्सक्राइब करने का, और आपको हर रोज़ नए नए अच्छे अच्छे स्टॉक्स के एनालिसिस हमारे द्वारा प्रोवाइड किए जाएंगे। चलिए जाते हैं हम Devyani international के चार्ट सेक्शन में। दोस्तों तो यहाँ पर Devyani international के चार्ट सेक्शन में आप सभी का फिर से यहाँ पर हार्दिक स्वागत है। अब यहाँ पर बात करें तो ये स्टॉक दोस्तों लिस्ट हुआ था सितंबर से भी थोड़ा सा पहले, यानी कि आई होप आपको दिखाई दे रहा होगा सितंबर से पहले यहाँ पर अगस्त में लिस्ट हुआ था ये स्टॉक, और यहाँ पर लिस्ट होते ही एक लोअर सर्किट मारा था, जो कि बहुत ही बुरी बात है मानता हूँ, लेकिन उसके बाद आईपीओ का समय उस टाइम पर शायद अच्छा नहीं चल रहा था, जिसके कारण आईपीओ परफॉर्म नहीं कर पाया था। उसके बाद एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन फेज चलता है स्टॉक के अंदर, जहां पर हमें स्टॉक सौ रुपये से भी नीचे प्राप्त होता है, 120 के तो नीचे ऑटोमेटिकली दिख रहा है। यहाँ पर अगर मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आपके लिए तो हमें प्राइस मिल जाएगी। प्राइस कुछ सौ रुपये के पास थी, सौ रुपये तक भी स्टॉक एक सौ दस रुपये तक गया था। उसके बाद एक अच्छी खासी हमें, अगर मैं इसको जूम जूम आउट करूँ तो एक अच्छा खासा रिकवरी देखने को मिला है। बहुत ही शॉर्ट टर्म में एक अच्छी खासी मोमेंटम स्टॉक के अंदर देखने को मिली है। वॉल्यूम्स भी अच्छा खासा जनरेट हो रहा है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अगर लॉन्ग टर्म के लिए आप मुझे इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट की अगर मैं आपको सलाह देना चाहूँ तो मेरा यही मानना है कि ऐसे स्टॉक में दोस्तों अभी एक बात यह है कि इनका अभी हमें रिज़ल्ट पता नहीं है। अगर हम फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो सिर्फ और सिर्फ हमें ख़ास तौर पर एक ही क्वार्टर का रिज़ल्ट पता है, वो भी कुछ खास नहीं है। अगर हम दो या तीन क्वार्टर का या फिर पूरा एक साल अगर बीत जाने दें, अगर तब तक की राह देखें तो हो सकता है देर भी बहुत हो जाए, क्योंकि क्या पता ये कंपनी वाकई में अच्छी हो और हमें मल्टी बैगर जो रिटर्न देने के चांसेस हैं वो मिस हो जाए अगर हम अभी बैठे रहे तो। और दूसरा, अगर दूसरी पहलू अगर हम देखें इस स्टॉक का, तो दूसरा पहलू दोस्तों ये है कि ऐसा भी हो सकता है कि ये स्टॉक की कंडीशन अच्छी ना हो और हम पैसे Invest करें और वापस से ये स्टॉक 110, 120 या फिर 100 रुपये से भी नीचे चला जाए, जैसा कि शुरुआत में हुआ था। तो ऐसी सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए हमें थोड़ा सा हमारे इंट्यूशन पर भी यहाँ पर ध्यान देना रहेगा। इंट्यूशन किस प्रकार से दोस्तों? इस प्रकार से कि यहाँ पर स्टॉक एक तो ओमिक्रॉन बढ़ रहा है इंडिया में, जिसके कारण वापस से लॉकडाउन होने की संभावना कम है, लेकिन लोग वापस से बाहर का खाना कम करेंगे, अनहेल्दी फूड खाना कम करेंगे, और क्योंकि इनका बिजनेस उसी के हिसाब से है तो इनके बिजनेस पर इफेक्ट पड़ेगा। इसके कारण स्टॉक में वापस से गिरावट देखने को मिल सकती है। अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो हम जब एसआईपी के फॉर्म में इन्वेस्टमेंट करेंगे इस Stock के अंदर तो हमें अच्छे मौके मिलेंगे Invest करने के लिए। तो अगर आप चाहते हैं इस कंपनी में Invest करना दोस्तों तो लॉन्ग टर्म के लिए आप एसआईपी करना शुरू कर सकते हैं। चाहे तो अभी भी कर सकते हैं शुरू, लेकिन अभी थोड़ी थोड़ी ही इंस्टॉलमेंट डालिएगा, बड़ी इंस्टॉलमेंट मत डालिएगा। थोड़ा Stock का रिजल्ट एक बार फिर से एक और नए क्वार्टर का रिजल्ट आ जाने दीजिए, देखते हैं क्या करती है कंपनी, प्रॉफिट देती है कितना देती है या फिर लॉस देती है कितना देती है, उसके बाद ही हम किसी फंडामेंटल डिसीजन पर पहुंच पाएंगे। लेकिन इस Stock में मुझे पोटेंशियल नज़र आ रहा है। अगर आप चाहते हैं इसके अंदर Invest करना तो एसआईपी के फॉर्मेशन में आप Invest करना शुरू कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये शॉर्ट टर्म में या फिर लॉन्ग टर्म में तो मेरे हिसाब से ये Stock आपको अच्छा रिटर्न देगा ही देगा। शॉर्ट टर्म में हो सकता है थोड़ा सा Stock नीचे जाए, लेकिन इस Stock के अंदर पोटेंशियल है। और एक बुलिश न्यूज़ जिसके बारे में मैंने आपको बात की थी, मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वो बताने के बाद ये वीडियो क्लोज़ करेंगे। तो फटाफट से जाते हैं उस बुलिश न्यूज़ पर। तो दोस्तों जिस न्यूज़ की मैं आपको बात कर रहा था वो Devyani international की न्यूज़ आपके सामने हाजिर है। यहाँ पर ये न्यूज़ के हिसाब से जिस तरह से बताया जा रहा है, Devyani international jumps 25% इन तीन डेज़, यानी कि पिछले तीन दिनों में अंदर अंदर Devyani international ने 25% का अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न दिया है। बहुत ही बड़ी बात है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया जंप देखने को मिला है। और ऐसा क्यों हुआ है ये जानेंगे हम, और वो इसलिए हुआ है क्योंकि Devyani international का जो share price hit high of 190 having rallied by 25%, जैसे कि मैंने आपको बताया हाई वॉल्यूम्स जनरेट हो रहे हैं। Devyani International recently made its debut in the popular MSCI India domestic small cap index, यानी कि जो इंडिया का स्मॉल कैप इंडेक्स चलता है दोस्तों MSCI, उसके अंदर Devyani international ने अपनी जगह बना ली है। इसी के कारण एक पॉजिटिव न्यूज़ आई है हमारे पास, इसके कारण ही Stock इतना भागा है। और ब्रोकरेज फर्म मोतीलाल ओसवाल ने भी बाइंग रेटिंग और टारगेट प्राइस दिए है वन नाइन्टी रुपीज़ का, driven by KFC strong brand equity. KFC इनका जो ब्रांड है, KFC की वजह से इनको अच्छे खासे टर्न अराउंड स्टोरी मिल रही है, इनकी वजह से, KFC की वजह से इनको अच्छे खासी बैलेंस शीट में भी मदद मिल रही है, जिसके कारण ही इतना बढ़िया मोमेंटम आ रहा है। तो इसीलिए मैं इस Stock के ऊपर दोस्तों नज़र मेरी पड़ी और मैंने आपको सोचा कि बता दूं इस Stock के बारे में। तो एंड में मेरा आपको यही सुझाव रहेगा कि एसआईपी के फॉर्मेट में आपको Devyani international के अंदर आप चाहे तो लॉन्ग टर्म के लिए एसआईपी करना शुरू कर सकते हैं। अभी चाहे तो अभी भी कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा Invest करना शुरू कर दीजिए। हर महीने मान लीजिए आपने 190 का शेयर है, अभी 200 का मान लेते हैं राउंड फिगर, तो आप हर महीने दो दो हज़ार का अगर आप चाहे तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी कि हर महीने दस दस शेयर बाई कीजिए। ऐसे करके अगर ओमिक्रॉन आता भी है और वापस से शेयर नीचे गिरता है तो आपके पास एक अच्छी एवरेज आउट करने के लिए टाइम रहेगा, कैश रहेगा। और जब आज से आप एक साल डेढ़ साल के बाद इसी स्टॉक को देखेंगे तो आपको अच्छा खासा रिटर्न कमा करके दिया होगा इस स्टॉक ने और आपका पोर्टफोलियो प्रॉफिट में होगा। अगर इस स्टॉक की बात करूँ तो उस स्टॉक का प्रॉफिट आपको ज़रूर मिलेगा लॉन्ग टर्म में, अभी के फंडामेंटल्स को देखते हुए। बाकी इनके रिजल्ट एनालिसिस के बाद मैं आपको ज़रूर बताऊंगा आगे कि क्या रहेगी स्ट्रेटजी। तो एक बार इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स जब आएंगे तो मैं एक बार फिर से नया रिजल्ट आने के बाद वीडियो बना दूंगा। तब तक के लिए आई होप मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जाते जाते वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपको थोड़ा सा भी मदद मिला है इस वीडियो से और अगर आप चाहते हैं तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी हेल्प हो सके और वो भी अपनी लाइफ में कुछ financial freedom पा सके। चलिए मिलेंगे फिर से किसी अच्छे वाले एपिसोड के साथ। इस एपिसोड के बारे में हम कमेंट सेक्शन में ज़रूर आपकी राय जानना चाहेंगे। चलिए मिलेंगे फिर से किसी अच्छे एपिसोड में। Bye bye.